ये टी टेस्ट के अंदर जो मैंने आपको इक्वल और अनइक्वल वेरिएंस की बात बताई, ये डेटा को चेक करने का भी एक तरीका होता है कि दोनों डेटा होमोजेनाइज्ड हैं कि नहीं, क्योंकि पहला हमारा स्टेप वन होता है किसी भी टेस्ट को चूज़ करने का पैरामेट्रिक के अंदर डेटा की नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन चेक करना, उसके लिए शपीरो विल्क टेस्ट लगा लिया। अब जो दूसरा चीज़ होती है उसको बोलते हैं होमोजेनिटी ऑफ डेटा चेक करना। वो वेरिएंस को चेक करने से ही हमें पता चलता है कि दो डेटा की होमोजेनिटी ठीक है, बराबर है या नहीं है। और उसके लिए levene's test और एक और टेस्ट है बार्टलेट टेस्ट जो हम लगाते हैं। अब आपको दोनों टेस्ट में लगा के दिखाता हूँ इस लेक्चर के अंदर, और आप देखेंगे कि किस तरीके से हम डेटा की होमोजेनिटी जो है वो चेक करते हैं या डेटा का वेरिएंस चेक करते हैं। Let's go to our screen, और यहाँ पे मैं सिंपली यहाँ पे लिखता हूँ टेस्ट फॉर होमोजेनाइटी कि डेटा होमोजीनियस है कि नहीं, ठीक है। सो पहला टेस्ट है जो हमारे पास वो है Levene's test. Levene's test, L E V E N E, Levene's test. Levene's test क्या है? ये बड़ा मशहूर ज़माना टेस्ट है बाय द वे, और ये बड़ा यूज़ भी होता है। levene's test को यूज़ करने के लिए आप बेसिकली स्टैट्स वही चीज़ सारी लगाएंगे, ठीक है। सिर्फ फ़र्क कहाँ पे आएगा, stats dot Levene, that's it. जो टी टेस्ट पे हमने काम किया था ग्रुप वन ग्रुप टू का, वही ग्रुप है यहाँ पे। यहाँ पे सिर्फ लवीन आपने यहाँ पे लिख देना है और आपके पास इसकी statistics आ जाएंगी और पी वैल्यू आ जाएगी। And then you can print the results, the results based on if else conditions. और सिंपली आपको पता है if alpha, if P value is greater than zero five तो आप क्या करते हैं, और अगर एल्स कंडीशन को यूज़ करना है तो आप क्या कहते हैं, ठीक है। लेट्स सी, मैं इसको रन करता हूँ और इसी टेस्ट ने मुझे बता दिया कि variances are equal, fail to reject H naught. इसका मतलब ये हुआ कि जब हम इन दोनों पे टी टेस्ट लगाएंगे तो हम कह सकते हैं कि इन दोनों के वेरिएंस इक्वल हैं, यानी कि ये ग्रुप वन और ग्रुप टू जो है इसका वेरिएंस इक्वल है। तो अगर हमने स्टेप वाइज चलना है तो हम पहले नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन चेक करेंगे, फिर इसका वेरिएंस चेक करेंगे levene's test का, फिर टी टेस्ट की तरफ जाएंगे। और इक्वल वेरिएंसेस के लिए डिफरेंट किस्म का टी टेस्ट है, अनइक्वल वेरिएंस के लिए डिफरेंट किस्म का टी टेस्ट है, ठीक है जी। तो ये इतना आसान है इस टेस्ट को लगाना। दूसरा टेस्ट जो है हमारे पास that is two point two point B A R T L E double T S, Bartlett's test, ठीक है। बार्टलेट टेस्ट लगाते हैं, सिंपली वही चीज़ है। अब आप देखिएगा कोई कोई बड़ा फ़र्क नहीं है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कौन सा काम क्यों किया जा रहा है। statistics वही सारी चीज़ें, यहाँ पे बार्टलेट आ गया, ठीक है। अब इसी चीज़ को मैं दोबारा से प्रिंट द रिजल्ट्स यूजिंग, और क्या हमने करना है, इफ एल्स कंडीशन को यूज़ करके प्रिंट करना है रिजल्ट को। And then you will see कि हमारे पास जो रिजल्ट्स हैं, ये मैं गिटहब को पायलट यूज़ कर रहा हूँ ताकि हमारे पास कोड फास्ट हो, ठीक है। सो आप देख लें कि variances are equal, fail to reject, वही चीज़ है, बार्टलेट टेस्ट है। और दूसरा हमारे पास कौन सा टेस्ट है, Levene's test. तो इक्वल वेरिएंसेस जो होते हैं इसका मतलब ये है कि डेटा जितना भी फैला हुआ है दोनों का कोई इतना फ़र्क नहीं है, दोनों का फैलावट जो है दोनों डेटा सेट की जिनको हम कंपेयर करने जा रहे हैं वो बराबर है, ठीक है। ये नहीं है कि एक डेटा बहुत ज़्यादा फैला हुआ है और एक डेटा कम फैला हुआ है। इसकी ये मिसाल मैं आपको देता हूँ कि अगर आप दो मुर्गों को लड़ा रहे हैं, एक मुर्गा अच्छा खासा पला हुआ है, दूसरा बेचारा कमज़ोर सा है, तो आप अगर उन दोनों को लड़ाएंगे ये इंसाफ ही नहीं ना होगा। एक चूज़े को लड़ा रहे हैं, दूसरा मुर्गा है, तो ये इंसाफ नहीं ना होगा। इस वजह से आप हमेशा मुकाबला बराबरी की बेस पे करवाते हैं। तो मुकाबले की बेस पे जब टी टेस्ट आपने लगाना है तो अगर इक्वल वेरिएंस है then your results will be more reliable. Unequal variance में भी रिलायबल होंगे, लेकिन आपने बताना है टेस्ट को कि वेरिएंस अनइक्वल है, उसके लिए levene's test लगता है। ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया। हमने टी टेस्ट भी देख लिया, शपीरो विल्क टेस्ट भी देख लिया, levene's test भी देख लिया, बार्टलेस टेस्ट भी देख लिया, टी टेस्ट की तीन एग्जाम्पल्स भी हमने देख ली। अब हम आगे चलते हैं अनोवा के ऊपर। तैयार है? तैयार ही होंगे ना।